नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel ankit-TheKesharwani में आपका स्वागत करता हूं। सर मैंने एक लोगों की आईडी लगाई, मुझे कितना पैसा आएगा? सर मैंने दो लोगों की आईडी लगाई, मुझे कितना पैसा आएगा? मैंने दस लोगों की आईडी लगाई, मुझे modicare से कितनी इनकम होगी? ये ऐसे सवाल हैं जो modicare ज्वाइन करते ही, अगर आपने modicare के बिजनेस को स्टार्ट किया है तो सबसे पहला सवाल यही आता है और बहुत सारे लोग इसका आंसर नहीं जानते हैं कि modicare में पैसा कैसे बढ़ता है, कितनी आईडी लगाने पे कितना इनकम होगा। बहुत सारे लोगों को कैलकुलेशन करना नहीं आता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या आपको कैलकुलेट करना आता है या नहीं आता है। आज इस वीडियो में मैं आपको लगभग लगभग छह सात एग्जाम्पल के माध्यम से, रियल टाइम एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको इस समस्या का समाधान देने जा रहा हूं। मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि modicare में जो apb इनकम आती है, एक्यूमुलेटिव परफॉर्मेंस बोनस, जो कि सात परसेंट से सोलह परसेंट की इनकम होती है, वो कैसे कैलकुलेट होता है और किस केस में आपको कितना पैसा मिलेगा, सारी जानकारी इसी वीडियो में मिलेगी। आपको करना क्या है, आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, modicare के apb इनकम को कैलकुलेट करने के लिए आपको एक चीज़ें बड़े अच्छे तरह से पता होना चाहिए, वो है modicare का रैंक सिस्टम, जो कि सेवन परसेंट से सिक्सटीन परसेंट के बीच में होता है और किस लेवल पे आपका कौन सा रैंक बनेगा वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो एक बार मैं आपको क्विकली बता देता हूँ, जब भी आपका जी पी वी थ्री हंड्रेड से कम होगा तो आपकी रैंक सेवन परसेंट मानी जाएगी। अगर बारह सौ से कम हुआ तो आपकी रैंक टेन परसेंट मानी जाएगी। अगर सत्ताईस सौ से कम हुआ तो आपकी रैंक तेरह परसेंट मानी जाएगी और चार हज़ार जी पी वी से कम हुआ तो आपकी रैंक पंद्रह परसेंट मानी जाएगी। और जब भी आपका टोटल जी पी वी चार हज़ार से ज़्यादा हो जाएगा, आप modicare के सिक्सटीन परसेंट रैंक पे पहुंच जाएंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्टर। तो इस चार्ट को हमेशा याद रखिएगा, ये apb इनकम को कैलकुलेट करने में आपकी सहायता करेगा। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर वन के माध्यम से समझते हैं कि किस केस में आपका कितना पैसा बनेगा। तो एग्जाम्पल नंबर वन, आपने modicare ज्वाइन किया, आपने पचास पीवी की शॉपिंग की और उस महीने आपने अपने नीचे दो लोगों की आईडी लगाई, ए और बी। ए ने भी पचास पीवी की शॉपिंग की, बी ने भी पचास पीवी की शॉपिंग। तो कंपनी करेगी क्या, जब भी महीना खत्म हो जाएगा तो कंपनी पहले टोटल आपका जीपीवी चेक करेगी। तो यहाँ पे टोटल जीपीवी कितना हुआ, खुद की शॉपिंग और अपने टीम की शॉपिंग मिला के, तो पचास पीवी की शॉपिंग आपने की है, पचास पचास पीवी का ए और बी ने किया, तो टोटल जीपीवी हुआ डेढ़ सौ जी पी वी। तो डेढ़ सौ जी पी वी में आपकी रैंक क्या बनी, सेवन परसेंट। ए और बी की, इनकी भी सेवन परसेंट रैंक होगी। तो इस केस में आपको जोड़ने का कोई भी पैसा नहीं बनेगा, क्योंकि modicare में जोड़ने का पैसा तभी बनता है जब आपकी रैंक और आपके डाउनलाइन की रैंक, जिनको आपने तुरंत जोड़ा है, उन दोनों के बीच में कुछ डिफरेंस हो तभी पैसा बनता है। तो इस केस में आपको जोड़ने का तो कोई इनकम नहीं बनेगा, बस आपको बनेगा आपके सामान खरीदने का इनकम। और आपके सामान खरीदने की इनकम कैसे कैलकुलेट होती है, आपने जितने पीवी का सामान खरीदा और आपकी जो भी रैंक है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, उससे आपकी इनकम निकल आएगी, आपकी खरीदने की इनकम। तो यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं आपकी इनकम क्या बनेगी। पचास पीवी की आपने शॉपिंग की, और जब भी modicare की इनकम कैलकुलेट करनी हो तो पीवी को हमेशा बीवी में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे modicare में एक पीवी इक्वल टू 27 बीवी होता है। तो पैसे कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है, हमेशा पीवी में 27 का मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे हमने 50 पीवी में 27 का मल्टीप्लाई किया और उसके बाद हमने मल्टीप्लाई किया आपकी रैंक जो कि है सेवन परसेंट। तो इसको टोटल मल्टीप्लाई कर दोगे तो जो आपके बैंक अकाउंट में पैसा आएगा वो आएगा नाइन्टी फाइव रुपीज़। ये समझ में आया? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर टू के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं उस केस को कि modicare आपने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा हुआ है, एक महीने हो गए हैं, आपके पास कुछ रैंक आ गई है और आपने जिन लोगों की आईडी लगाई थी उन्होंने भी आगे लोगों की आईडी लगाई, तो आपको कितना पैसा बनेगा। एक चीज़ याद रखिएगा, modicare में चाहे आप लोगों को जोड़ें या आपकी टीम में जो लोग आ गए हैं वो आगे लोगों को जोड़ें, दोनों के केस में आपके बैंक अकाउंट में पैसा बनता है, लेकिन कैलकुलेशन करने का तरीका वही है। तो एग्जाम्पल के माध्यम से आप ऑलरेडी modicare कर रहे हैं, आपकी रैंक है दस परसेंट और आपने इस महीने लगभग लगभग साढ़े पचपन पीवी की शॉपिंग की। आपने जो पिछले महीने दो लोगों की आईडी लगाई थी ए और बी, ए की रैंक दस परसेंट है, बी की रैंक सेवन परसेंट ही है। तो ए ने इस महीने क्या किया, ए ने एक नए व्यक्ति को स्पॉन्सर किया जो कि सी है, उसने लगभग लगभग साढ़े पचपन पीवी की शॉपिंग की और बी ने भी एक लोगों को अपने नीचे ज्वाइन कराया जिसका नाम दे देते हैं डी, उसने भी लगभग लगभग साढ़े पचपन पीवी की शॉपिंग की। तो अब क्वेश्चन ये है कि आपके बैंक अकाउंट में कितना पैसा बनेगा। चलिए यहाँ एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं। आपकी रैंक हुई दस परसेंट, तो कंपनी यहाँ पे चेक क्या करती है, डाउनलाइन के नीचे डाउनलाइन या डाउनलाइन के नीचे डाउनलाइन कितने परसेंट रैंक पे है, उससे कंपनी को कोई लेना देना नहीं है। आपका जो पहला डाउनलाइन है वो कितने परसेंट रैंक पे है उसके बेस पे पैसा बनता है, और उस डाउनलाइन ने जितने भी नीचे आईडी लगाई होगी वो सारा जीपीवी में काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पे एक ही बात करते हैं, आपका रैंक है दस परसेंट, ए का रैंक है दस परसेंट और ए ने अपने नीचे एक आईडी लगाई जो सेवन परसेंट पे है, तो कंपनी एक ही रैंक से चेक करेगी। ए की रैंक है दस परसेंट, आपकी रैंक है दस परसेंट, दोनों के बीच का डिफरेंस जीरो परसेंट, तो आपको एक ही लेग से एक भी रुपए जोड़ने का पैसा नहीं आएगा। अब बी की बात करें, बी है सेवन परसेंट और उसने भी अपने नीचे एक आईडी लगाई थी जो कि साढ़े पचपन पीवी की है, वो भी है सेवन परसेंट, तो दोनों की रैंक है सेवन परसेंट। तो बी की रैंक चेक करते हैं डायरेक्टली, बी की रैंक हुई सेवन परसेंट, तो आपकी रैंक दस परसेंट, तो दोनों के बीच का डिफरेंस तीन परसेंट हुआ। तो बी की लेग से आपको तीन परसेंट का पैसा आएगा और आपके सामान खरीदने पे आपको दस परसेंट का पैसा आएगा। चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं इसके ऊपर। तो आपकी इनकम क्या हुई, आपका साढ़े पचपन पीवी शॉपिंग किया, उसको ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और आपकी रैंक महीना ख़त्म होते ही दस परसेंट की थी, तो ये टोटल इनकम हो गई डेढ़ सौ रुपये। तो आपके सामान खरीदने का आपको डेढ़ सौ रुपये आ गया। ए के सामान खरीदने का आपको एक भी रुपये नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे आपका रैंक और ए की रैंक बराबर है। बी से साढ़े पचपन पीवी का टोटल जीपीवी का बिजनेस हुआ, उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए ट्वेंटी सेवन से जो कि बीवी है, और तीन परसेंट डिफरेंशियल अमाउंट से, तो ये लगभग लगभग एक सौ पाँच रुपये हुआ। तो टोटल इनकम जो आपकी इस महीने होने वाली है वो लगभग लगभग दो सौ पचपन रुपये। ये समझ में आया? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अभी वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, बहुत ही खतरनाक खतरनाक एग्जाम्पल आपके सामने है और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, अगर आपने वीडियो को पूरा देख लिया तो आप apb कैलकुलेशन करने के मास्टर बन जाएंगे, आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर जरूर लीजिएगा। चलिए एग्जाम्पल नंबर थ्री के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। आप दस परसेंट की रैंक पे हैं, ऑलरेडी आप दस परसेंट की रैंक पे हैं और आपने इस महीने एक भी रुपए का सामान modicare से नहीं खरीदा। आपने क्या किया, आपने अपने नीचे दो लोगों की ज्वाइनिंग कराई, बी और सी। बी ने हंड्रेड पीवी की शॉपिंग की, सी ने दो सौ पीवी की शॉपिंग की। तो इन दोनों की शॉपिंग करने के कारण आपकी रैंक हो गई दस परसेंट, लेकिन आपने सामान नहीं खरीदा है तो आपको कितना पैसा बनेगा वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो आपने कुछ भी सामान नहीं खरीदा है तो जीरो का दस परसेंट, तो जीरो पीवी का दस परसेंट, अब हंड्रेड पीवी का तीन परसेंट। क्यों? क्योंकि आपकी रैंक दस परसेंट है, बी की रैंक सेवन परसेंट है, तो यहाँ पे डिफरेंशियल अमाउंट हुआ तीन परसेंट। तो हंड्रेड पीवी का तीन परसेंट और दो सौ पीवी का भी तीन परसेंट, जो कि टोटल हुआ दो सौ तिरालीस रुपये। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत है, दिक्कत यह है कि आपके बैंक अकाउंट में ये दो सौ तिरालीस रुपये नहीं आएंगे, भले ही पैसा बन गया हो लेकिन ये नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि आपके बैंक अकाउंट में पैसा आने के लिए कम से कम आपको अपनी आईडी पे पंद्रह पीवी की शॉपिंग करनी थी, लगभग लगभग आठ सौ से नौ सौ रुपये का सामान खरीदना था जो आपने नहीं खरीदा है, तो ये दो सौ तिरालीस रुपये कंपनी अपने पास होल्ड रख लेगी और ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में तभी आएगा जब आप किसी भी मंथ modicare से पंद्रह पीवी की शॉपिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे पैसा बना लेकिन बैंक अकाउंट में नहीं पहुंचेगा। चलिए अगला एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं, चौथा एग्जाम्पल। अब चौथा एग्जाम्पल क्या है कि आप ऑलरेडी modicare ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन अभी तक आपने बैंक डिटेल नहीं ऐड किया। तो एग्जाम्पल के माध्यम से क्या समझते हैं, यहाँ पे आपने 100 पीवी की शॉपिंग की, आपने दो लोगों की आईडी लगाई ए और बी, उन लोगों ने भी 100-100 पीवी की शॉपिंग की। तो यहाँ पे अगेन आपका पैसा कितना बनेगा उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आपकी रैंक हो गई 10%, तो 100 पीवी का 10%। आप कैलकुलेशन करते वक्त 27 से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा हर पीवी में, ताकि आपको एग्जैक्ट वैल्यू मिल सके। और 100 पीवी का 3% क्यों, ए से 3% आएगा क्योंकि आपकी रैंक और ए की रैंक के बीच का डिफरेंस 3% है। 100 पीवी का 3% और बी की रैंक से भी आपको 3% आएगा, तो बी का जी पीवी कितना हुआ 100 पीवी, तो 100 पीवी का 3%, तो जो टोटल इनकम हो गई 432 रुपये। लेकिन यहाँ पे भी एक क्रक्स है कि ये पैसा आप तक नहीं पहुँचेगा क्योंकि आपने modicare में अपनी बैंक डिटेल नहीं ऐड किया, तो कंपनी ये पैसा होल्ड कर लेगी। जब भी आप बैंक डिटेल को ऐड कर देंगे ये पैसा आपको रिलीज़ कर दिया जाएगा। ये चार एग्जाम्पल समझ में आए। इससे खतरनाक एग्जाम्पल की ओर अब बढ़ते हैं जो आपको सहायता करेगा अच्छे से कैलकुलेट करने का। ये देखिए बड़ा खतरनाक एग्जाम्पल, आप हैं, आपने 50 पीवी की शॉपिंग की और आपने अपने नीचे 4 लोगों की आईडी लगा दी, 4 लोगों की आईडी लगा दी A B C D, A B C D सब लोगों ने 50-50 पीवी की शॉपिंग की है। तो इस केस में आपका कितना apb इनकम बनेगा उसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए कंपनी सबसे पहले क्या चेक करेगी, कंपनी चेक करेगी टोटल जीपीवी। टोटल जीपीवी होगा 250। और आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, modicare में एक फास्टर 10 होता है। अगर एक महीने में आपने 10% रैंक जाने से पहले 240 पीवी का कम से कम बिजनेस कर लिया तो आप कंपनी के 10% रैंक पे माने जाएंगे। तो यहाँ पे 250 पीवी का बिजनेस करने के कारण आप modicare के फास्टर 10 कहलाएंगे, आपकी रैंक 10% मानी जाएगी और प्लस आपको 750 रुपये का सामान भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो आपकी रैंक हो गई 10%। A B C D rank की बात करूँ तो इन सभी लोगों की रैंक होगी 7%, तो आपको सभी लोगों से 3-3% का डिफरेंशियल अमाउंट आएगा। तो आपकी शॉपिंग का 10%, 50 गुणे 10% प्लस 50 गुणे तीस पर तीन परसेंट प्लस 50 गुणे तीन परसेंट प्लस 50 गुणे तीन परसेंट प्लस 50 पीवी गुणे तीन परसेंट, मतलब ए बी सी डी ने 50-50 पीवी की शॉपिंग की थी तो हर किसी से 3%। तो जो टोटल आपकी इनकम होने वाली है इस महीने वो लगभग लगभग दो सौ सत्तानवे रुपये, हम कह सकते हैं लगभग लगभग 300 रुपये की इनकम होगी आपको इस महीने 4 लोगों की ज्वाइनिंग कराने से। ये समझ में आया। एक और ख़तरनाक एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत ख़तरनाक एग्जाम्पल जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। मान लीजिए आप डायरेक्टर की रैंक पे हैं, आपकी रैंक 16% और आपने 6 लोगों की अपने नीचे आईडी लगाई है, 6 लोगों की टीम ऑलरेडी आपकी चल रही है, तो उस केस में कितना पैसा बनेगा बड़े सरल शब्दों में समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप हैं 16% रैंक पे और आपने इस महीने 100 पीवी की शॉपिंग की और आपकी 6 लेग ऑलरेडी खुली हुई है। ए 7% पे है, बी 10% पे है, सी 13% पे है, डी 15% पे है, ई 7% पे है और एफ 16% पे है, वो भी डायरेक्टर है। तो इस केस में आपका कितना पैसा बनेगा वो समझ लेते हैं। तो एक प्री कंडीशन लेके चलते हैं। ए का जीपीवी है 200, बी का जीपीवी है 400, सी का जीपीवी है 900, डी का जीपीवी है 1000, ई का जीपीवी है 100 और 16% पे जो एफ है उसका जीपीवी 1500 है। तो कितना apb इनकम बनेगा वो समझने की कोशिश करते हैं। चलिए अब हम आपकी इनकम कैलकुलेट करते हैं। आपकी इनकम क्या है? आपने 100 पीवी की शॉपिंग की है और आपकी रैंक है 16%, तो 100 पीवी गुणे 16%। अब ए से टोटल आपका बिजनेस हुआ है 200 जीपीवी का, उसकी रैंक है 7%, आपकी रैंक है 16%, तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हुआ 9% का। तो 200 पीवी का 9% ए से आएगा आपको, ठीक है, प्लस अब बी की बात करते हैं, बी की रैंक है 10%, आपकी रैंक है 16%, तो दोनों के बीच का डिफरेंस 6% का। तो जो इसने 400 जीपीवी का बिजनेस किया है उसमें 6 का मल्टीप्लाई करेंगे, 6 परसेंटेज का, तो 400 गुणे 6%। तीसरी सी वाली लेग को देखते हैं, सी की रैंक है 13%, आपकी रैंक है 16%, तो यहाँ पे डिफरेंशियल इनकम क्या हुई 3%, तो 900 का 3%। डी की बात करें, डी की रैंक है 15%, आपकी रैंक है 16%, तो 1% का यहाँ पे आएगा 1000 पीवी का 1%। और लास्ट में अगर हम बात करें ई की, ई की रैंक है 7%, जीपीवी है 100, रैंक डिफरेंस हुआ 9%, तो 100 पीवी गुणे 9%। लेकिन एफ से आपको एक भी apb इनकम नहीं आएगी क्योंकि ये लेग आपकी डायरेक्टर लेग कहलाएगी, तो यहाँ पे आपको apb इनकम नहीं मिलेगा। तो इसको चलिए कैलकुलेट कर लेते हैं। अगर सारे को कैलकुलेट कर लेंगे, आपके शॉपिंग करने का चार सौ बत्तीस रुपये, ए से चार सौ छियासी रुपये, बी से छः सौ अड़तालीस रुपये, सी से सात सौ उनतीस रुपये, डी से दो सौ सत्तर रुपये और ई से दो सौ तिरालीस रुपये, सबको जोड़ देंगे तो जो apb इनकम बनेगा वो लगभग लगभग अट्ठाईस सौ रुपये बनेगा। अट्ठाईस सौ रुपये apb इनकम बनेगी। चूँकि एफ डायरेक्टर रैंक है, उसने 1500 जीपीवी का बिजनेस किया, तो आपकी रैंक सीनियर डायरेक्टर कहलाएगी। और इसके साथ साथ ये पैसा तो आएगा ही आएगा, इसके साथ साथ आपको team builder bonus, builder bonus pool, travel fund, घूमने फिरने का पैसा, ये भी इनकम आपके बैंक अकाउंट में apb इनकम के साथ साथ आएगी। तो दोस्तों आई होप इन एग्जाम्पल के माध्यम से आपको अब समझ में आ गया होगा कि समीर मोदी आज़ादी प्लान 2.0 में कैसे हम apb इनकम को कैलकुलेट करेंगे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट बनाता रहता हूं। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।